नमस्कार आप सब का स्वागत हैं लव मैरिज के बाद एक फौजी दूसरी शादी करने जा रहा था तभी उसकी पत्नी गेस्ट हाउस पहुँच गई पती की बरात पहुचने से पहले ही महिला ने लड़की वालों को पूरी बात बताई जिसके बाद शादी कैंसिल हो गई फिलहाल आरोपी दूलहा फरार है पुलिस उसकी तलाश कर रही है मामला कानपुर के महाराज पूर्थाना क्षित्र का है यहां रहने वाली खुशबो बीज की शादी फतेहपुर के फाजी सरवेश तेस सितह हुई थी इस समय उसकी तैनाती जम्मू में है चार दिसंबर को सरवेश बरात लेकर गेस्ट हाउस पहुचने वाला था लेकिन कुछ घंटे पहले ही एक युवती शोबहा अठारा अपने परिजनों के साथ गेस्ट हाउस पहुच गई उसने दुलहन के गरवालों को बताया सरवेश के साथ एक साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था पांच महीने पहले यानी जुलाई में हमने लव मैरेज की इस बात से गुस्सा है दुलहन पक्ष के लोगों ने शोबहा और उसके परिजनों के साथ मार पीट शुरू दी सूचना पर पहुची पुलिस ने मामला शान्त कराया दुलहन खुश्भू के बाबा के मताबिक दुलहा पहले से शादी शुदा था इसकी कोई जानकारी नहीं थी कैयारी भी पूरी हो चुकी थी और बरात आने वाली थी करीब चार से पांच लाख रुपे और एक बाइक पहले ही दे चुके हैं अब सब बरबाद हो गया पहली पत्नी शोभा का कहना है शादी से पहले सर्वेश से प्रेम प्रसंग के दौरान मैं प्रेगनेंट हो गई थी लेकिन उसने अब बॉर्शन करा दिया था तीन महीने पहले मुझसे बोल कर गया था कि जम्मू में तैनाती हुई है छुटी पर आऊंगा लेकिन तब से गायब है जब मुझे पता चला कि वो दूसरी शादी कर रहा है तो मैं केस्ट हाउस पहुँच गई एसपी अनुराग आर्या ने बताया मामला सना ग्यान में आया है एक युवक पहली शादी को छेपा कर दूसरी करने जा रहा था तब ही उसकी पहली पत्नी पहुँच गई और शादी रुग गई आरोपी ने खुद को फाजी बताया है उसकी तलाश की जा रही है